एफसीआर बढ़ने का मुख्य कारण क्या होता है? वो होता है कि मुर्गियाँ बीमार होगी। बीमार होगी तो पतली बीट अगर होगी तो तो भी मुर्गियाँ जो है एफसीआर हमारा बढ़ेगा। अगर अमोनिया गैस बनेगी तो भी हमारा एफसीआर बढ़ेगा। दोस्तों, मृत्यु दर अगर ज़्यादा होगी तो भी हमारा एफसीआर बढ़ेगा। तो दोस्तों, ये सब चीज़ नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ विनोद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Poultry Zone. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जाली के ऊपर हम कैसे ब्रायलर पोल्ट्री फार्मिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, उसके पहले हम दोनों के बीच में डिफरेंस देखेंगे कि ब्रायलर पोल्ट्री फार्मिंग हम मुख्यतः दो प्रकार से करते हैं। ये करते हैं हम डीप लीटर सिस्टम में और दूसरा जो अभी नया एडवांस जो आया है वो करते हैं जाली के ऊपर। यह एक क्षेत्रीय हिस्से में ही हो रहा है या फिर अगर हम देखें कि हमारे इंडिया में ब्रायलर फार्मिंग की तुलना में ये निन्यानवे परसेंट हिस्से में डीप लीटर सिस्टम में फार्मिंग हो रही है, किंतु वन परसेंट हिस्से में जो कि आज जो दुनिया जो है अपडेट होते जा रही है, तो उस हिसाब से अगर देखें तो वन परसेंट हिस्से में जाली के ऊपर ब्रायलर पोल्ट्री फार्मिंग हो रही है। दोस्तों, ये जाली के ऊपर मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि दूसरा सिस्टम जो होता है वो होता है बैटरी केज सिस्टम। अब बैटरी केज सिस्टम बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है, वो तो मतलब करोड़ों से ही शुरू होती है उसमें चीज़ें। तो दोस्तों, वो बहुत ज़्यादा ज़्यादा महंगा है, महंगा होने के साथ में बहुत ज़्यादा उसमें मेंटेनेंस की आवश्यकता है। तो दोस्तों, ये जो दूसरे तरीके की हम बात कर रहे हैं जाली के ऊपर अगर हम poultry farming अगर कर रहे हैं ब्रायलर मुर्गी पालन का, तो वो उसमें वो किस प्रकार से ईजी है, किस प्रकार से सस्ता है, उसके ऊपर हम सब बातचीत करेंगे। उससे पहले हम ये देखें कि हम जो अभी जो सिस्टम जो फॉलो कर रहे हैं वो डीप लीटर सिस्टम, वह पुराना क्यों है या फिर हम जाली के ऊपर क्यों जा रहे हैं। इन दोनों चीज़ों के ऊपर हमें डिफरेंस देखना जरूरी है। जिस चीज़ में ज़्यादा बेनिफिट रहेगा उसी मेथड में हम ब्रायलर मुर्गी पालन को हमारी शिफ्ट कर देंगे। तो दोस्तों, अब हम वो कैसे ये करेंगे, आ, किस प्रकार से डीप लीटर सिस्टम से बेटर है जाली वाला सिस्टम। पहले हम डीप लीटर सिस्टम की बात कर लें, फिर हम करेंगे जाली वाले सिस्टम की। उसके बाद में हम इसी वीडियो में देखेंगे कि किस प्रकार से हम हमारे छोटे फार्म को या बड़े फार्म को या फिर जितना भी बड़ा फार्म है हमारा, उस फार्म को कम खर्चे में हम कैसे उसको जाली वाला जो है ब्रायलर पोल्ट्री फार्मिंग हम कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं। डीप लीटर सिस्टम में का मुख्य का जो तरीका ये है हमारे इंडिया में प्रयोग किया जाने वाला, लगभग वर्ल्ड में प्रयोग किया जाने वाला तरीका ये है कि गहरे मोटा बिछावन डालकर और उसके अंदर ब्रायलर मुर्गी पालन करते हैं, जिसमें मुर्गियों की ग्रोथ अच्छी होती है। ये सबसे बढ़िया फायदा ये है। ये भी एक वैज्ञानिक तरीका ही है ब्रायलर मुर्गी पालन का, ये भी एक वैज्ञानिक तरीका ही है। इसमें मुर्गियों की ग्रोथ अच्छी होती है, कम स्थान में हम ज़्यादा मुर्गियाँ आसानी से हम पाल सकते हैं। इसमें लीटर, डीप लीटर सिस्टम में मुर्गियों का व्यायाम अच्छे तरीके से हो जाता है, एक्सरसाइज अच्छी तरीके से हो जाती है, जिसके कारण मुर्गियाँ जो है बढ़िया तरीके से ग्रोथ लेती है। और तीसरा, ठंड, गर्मी के समय में मुर्गियों को लीटर ठंडी का आभास देता है और ठंड के समय में लीटर मुर्गियों को गर्मी का आभास देता है। तो यह एक प्रकार से इंसुलेशन का कार्य करता है। तो दोस्तों यह है वो क्या हमारा डीप लीटर सिस्टम का फ़ायदा कि ये यह फ़ायदा भी एडवांस फ़ायदा ही, एडवांस तरीका ही है। ऐसा नहीं है कि ये कोई पचास साल पुराना तरीका नहीं दोस्तों, ये भी बहुत एडवांस तरीका है, वैज्ञानिक तरीका है ये ब्रायलर पोल्ट्री फार्मिंग का। और आज भी हमारे इंडिया, मतलब हमारे इंडिया में 99% फार्मिंग जो है डीप लीटर सिस्टम में ही हो रही है और आने वाले समय में भी होगी। किंतु दोस्तों जो फार्मर भाई अपडेट होना चाहते हैं, कोई नया तरीका अगर आप निकालना चाहते हैं, वो वो जो है जाली वाला सिस्टम प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों डीप लीटर सिस्टम में जो एक सबसे बड़ा जो दो फायदे नुकसान जो हमें देखने को मिलते हैं वो ये है कि लीटर जो है गीला हो जाता है। अब लीटर गीला होने के कारण उसको में अमोनिया गैस बनने लगती है, एक तो ये कारण ये, दूसरा उसमें हमें लीटर रेकिंग की आवश्यकता होती है। अगर लीटर अगर हमने कड़क अगर कर दिया या फिर लीटर रेकिंग अगर प्रॉपर तरीके से नहीं की तो भी हमें नई नई समस्या देखने को मिलती है। तीसरी जो समस्या हमें ये देखने को मिलती है कि हम देखते हैं कि लीटर जो है पानी में गिरा गिरा देती है मुर्गियाँ या दाने में भी गिरा देती है, उसके कारण जो है दाना भी खराब हो जाता है, पानी भी खराब हो जाता है। तो उसके कारण जो है मुर्गियों को जो बीमारी, जो होने वाली जो बीमारियाँ हैं वो ज़्यादा होती है, जिसके कारण मृत्यु दर भी ज़्यादा होती है और उसी के कारण प्रोडक्शन कॉस्ट भी बढ़ती है और एफसीआर भी हमारा बढ़ जाता है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा डीप लीटर सिस्टम के फायदे, मैंने बता दिए, मैंने नुकसान भी बता दिए। अब हम जाली वाले सिस्टम के ऊपर क्यों जाएंगे उसके ऊपर हम थोड़ा सा बात करेंगे। दोस्तों इसमें growth rate as compare deep litter system की तुलना में ज़्यादा है, ठीक है ना। ये इतनी भी ज़्यादा नहीं है कि यहाँ पे मुर्गा दो किलो का हो रहा है और यहाँ पे चार किलो का हो जाएगा, ऐसा भी नहीं है। मतलब इसकी तुलना में पाँच परसेंट से दस परसेंट जो है ग्रोथ रेट जाली में हमें ज़्यादा देखने को मिलती है। दूसरी, इसमें बीमार नहीं होती। अब दोस्तों एक्चुअली होता क्या है कि इसमें लीटर वाला सिस्टम है ही नहीं, मतलब बीमारी को बीमारी कैसे होती है, लीटर से होती है। अब लीटर को ट्रांसमिट करने का कोई तरीका ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे लीटर वाला सिस्टम है ही नहीं। मुर्गियाँ इसके कारण जो है इसमें बीमारी होने के चांसेस कम रहते हैं। इसमें अमोनिया गैस भी नहीं बनती, ऐसा नहीं है कि गैस बनेगी ही नहीं, बनती है, किंतु अब चूंकि डीप वो जो जितनी भी बीट है वो बीट पूरी तरीके से नीचे गिर जाएगी। अब वो जो जो नीचे गिरेगी उसको अगर वेंटिलेशन के माध्यम से वो बाहर अगर हो गई तो फिर फार्म के अंदर गैस बनने वाली समस्या तो नहीं रही। तो दोस्तों इसके कारण इसमें गैस नहीं बनती। तीसरा, चौथा इसमें है मृत्यु दर कम। दोस्तों इसमें फार्म में किसी भी प्रकार से बीमारियां आने के चांसेस कम रहते हैं, तो कम बीमारियां अगर आएगी तो स्वाभाविक सी बात है इसमें मृत्यु दर भी कम रहेगी। कम मेहनत, अब वो कम मेहनत कैसे, देखिए दोस्तों इसमें हमें लीटर रेकिंग की आवश्यकता नहीं है, बर्तन हमें साफ करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम जो निपल सिस्टम ही लगाएंगे इसमें, और अगर बर्तन हम लगाएंगे भी तो कोई दिक्कत नहीं है, किंतु बर, बर, बर्तन गंदे ही कम होंगे तो हमें साफ भी कम करने की आवश्यकता रहेगी। तो दोस्तों इसमें मेहनत भी कम है और समय भी स्वाभाविक सी बात है, जब अगर हम वहाँ पे काम कम करेंगे तो स्वाभाविक सी बात है हमें समय भी हमें कम लगेगा। और तीसरा <clears throat> छठवां जो हम महत्वपूर्ण जो पॉइंट है, इसमें एफसीआर कम रहता है। दोस्तों एफसीआर बढ़ने का मुख्य कारण क्या होता है? वो होता है कि मुर्गियाँ बीमार होगी, बीमार होगी तो पतली बीट अगर होगी तो, तो भी मुर्गियाँ जो है एफसीआर हमारा बढ़ेगा। अगर अमोनिया गैस बनेगी तो भी हमारा एफसीआर बढ़ेगा। दोस्तों मृत्यु दर अगर ज़्यादा होगी तो भी हमारा एफसीआर बढ़ेगा। तो दोस्तों ये सब चीज़ें अगर मान लो इसमें नहीं अगर है, ये सब चीज़ें अगर कम ही है तो स्वाभाविक सी बात है हमारा एफसीआर भी कम रहेगा। मतलब कि हमें इसके ऊपर सोचने की आवश्यकता नहीं है, इन चीज़ों के ऊपर सोचने की आवश्यकता है कि हम कैसे मुर्गियों को पोल, ब्रायलर पोल्ट्री फार्मिंग का सफलता का सिर्फ एक ही फार्मूला है और जो ये है कि शुद्ध हवा, शुद्ध पानी और शुद्ध भोजन उसको अगर दिया जाए तो ब्रायलर मुर्गी पालन में सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। तो दोस्तों इन सब चीज़ों को अगर हम देखें तो हम डीप लीटर सिस्टम में मुर्गियों को गंदा पानी भी देते हैं, फीड में भी कभी कभी क्योंकि इसमें लीटर मुर्गियां गिरा देती है तो फीड की भी समस्या आ जाती है। बाकी फ्रेश एयर वाली जो समस्या है वो भी इसमें समस्या आती है क्योंकि डीप लीटर सिस्टम में मुर्गियां उसी लीटर में बैठती है, वो गंदा हो या अच्छा हो उसी में बैठती है, उसमें गैसी समस्या भी होती है। तो दोस्तों ये सब समस्या हमें डीप लीटर सिस्टम में देखने को मिलती है और यही कि यही सारी समस्याएं हमें जाली वाले सिस्टम में देखने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों ये हो गया हमारे दोनों के बीच में डिफरेंस। अब दोस्तों हम अगले वीडियो में बात करेंगे कि कैसे हम हमारे फार्म को कम लागत में और अच्छा और मजबूत फार्म हम कैसे जाली वाला पोल्ट्री फार्म बना सकते हैं। दोस्तों इसमें एक और चीज़ मैं आपको थोड़ा सा बताना भूल गया हूँ और वो ये है कि इस फार्म को हम डीप लीटर सिस्टम की तुलना में तीन गुना कैपेसिटी तक कर सकते हैं। वो अब कैपेसिटी हम कैसे करेंगे उसके ऊपर हम बातचीत करेंगे, किंतु दोस्तों ये मैं आपको इसी वीडियो में बता दूं कि इसकी तुलना में हम डीप जाली वाला सिस्टम तीन गुना कैपेसिटी में हम कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करना चाहूँगा। धन्यवाद।